टेक्नोलॉजी के इस बदलते दौर में रेवाड़ी की 10वीं के छात्र ने को-टर्मिनेटर शील्ड बनाकर कमाल कर दिया है, जिन्होंने एक ऐसी को-टर्मिनेटर शील्ड को डिजाइन करके तैयार किया है जिसे इस्तेमाल करने पर मेडिकल स्टाफ को PPE kit पहनकर इलाज करने वाली दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। यानी ये को-टर्मिनेटर शील्ड एयर कूलिंग technology से लैस है। एयर फिल्टर, मोबाइल ऐप से कनेक्टिविटी सहित तमाम फीचर्स इस शील्ड में जोड़े गए हैं। छात्र हार्दिक का कहना है कि बॉर्डर पर सर्दी गर्मी में तैनात हमारे जवानों के लिए भी इस शील्ड को इस्तेमाल किया जा सकेगा, जिसके लिए वो शील्ड को बुलेट प्रूफ बना रहे हैं। हार्दिक का कहना है कि कोरोना काल में डॉक्टर्स और मेडिकल स्टाफ ने काफ़ी कठिनाइयों का सामना करके लोगों का इलाज किया और काफ़ी डॉक्टर्स और मेडिकल स्टाफ की जान भी चली गई, जिनकी परेशानियों को देखते हुए उन्हें को-टर्मिनेटर शील्ड बनाने का आइडिया आया, जिसके बाद करीबन 6 माह की मेहनत के बाद उन्होंने इस प्रोजेक्ट को पूरा कर लिया। हार्दिक की उम्र 16 वर्ष है, जो मूल रूप से हरियाणा के अंबाला के रहने वाले हैं और रेवाड़ी में रहते हैं, जो रेवाड़ी के कैम्ब्रिज स्कूल में 10वीं के छात्र हैं। हार्दिक का कहना है कि इस को-टर्मिनेटर शील्ड को बनाने से पहले उन्होंने काफ़ी डॉक्टर्स से बातचीत करके उनकी परेशानी को जाना था, जिसके बाद इस प्रोजेक्ट पर काम शुरू किया गया था। हेलमेट नुमा दिखने वाली इस को-टर्मिनेटर शील्ड को कैसे इस्तेमाल किया जाएगा, कैसे ये डॉक्टर्स और मेडिकल स्टाफ के लिए कारगर साबित होगी, ये हार्दिक की जुबानी ही सुनिए।
ये शेल है, ये शेल अभी 300 ग्राम के वज़न में रहेगा और उसके बाद ये आगे वाइज़र है। ये इसका जो वाइज़र है एंटी फॉग बनाया गया है, जिससे अंदर बोलेंगे जब तो इस पर फॉग नहीं आएगा। उसके बाद एक पाइप यहाँ से ट्रेवल करेगी जो अंदर कूलिंग को मैनेज करेगी और एक कंफर्टेबल टेम्परेचर को मेंटेन करेगी। उसके बाद इसका साइड व्यू ये है, इसका अपर हेड व्यू ये है। यहाँ पर एक SOS button placed है। ये SOS button जब कभी हमें इमरजेंसी के टाइम पे किसी इंडिविजुअल या किसी डॉक्टर को क्या पता कभी दिक्कत आ जाए, तो इस बटन को जब वो 3 बार क्लिक करेंगे एक SMS notification उनके इमरजेंसी कॉन्टैक्ट्स तक चली जाएगी और उनकी लाइव लोकेशन को ये फेच करके उनके इमरजेंसी कॉन्टैक्ट्स तक पहुंचा देगा। उसके बाद इधर इसके पीछे एक पाइप प्लेस्ड है, इसके पीछे QR code भी प्लेस्ड है। कभी इमरजेंसी के टाइम कोई गिर जाए या किसी का एक्सीडेंट हो जाए या कुछ भी दिक्कत आ जाए इमरजेंसी टाइम पे, तो कोई दूसरा पर्सन इस कोड को जब स्कैन करेगा तो एक URL खुलेगा जहां पर आप SOS की नोटिफिकेशन उनके इमरजेंसी कॉन्टैक्ट्स को भेज पाएंगे। ये शील्ड ब्लूटूथ से मोबाइल एप्लीकेशन में कनेक्ट भी की जा सकती है, जिसके ज़रिए वहाँ से आप अपने SOS contacts को सिलेक्ट कर सकते हैं। वहाँ पर स्टेप्स की रेटिंग भी आएगी और भी कुछ अन्य फीचर्स उसके अंदर प्रदान किए गए हैं। उसके बाद हम बात करते हैं इसके कूलिंग सिस्टम की। ये कूलिंग सिस्टम अभी कॉपर में, पूरा कॉपर में बनाया गया है। ये इसका एयर का आउटलेट है। यहाँ पर इसके एक एयर प्योरीफिकेशन सिस्टम बनाया गया है जो कि 60 ppa copper filter use किया गया है और इसके अंदर आइस जेल प्लेस किया गया है। ये जो आइस जेल है ये मॉइस्चर ना होने दे इसलिए प्लेस किया गया है।
उसके बाद ये हमारा है आयोनाइज़र। ये आयोनाइज़र नेगेटिव और पॉजिटिव आयंस के चार्ज को मेंटेन रखे किसी भी डॉक्टर या किसी भी मेडिकल प्रैक्टिशनर, किसी भी यूज़र के 6 मीटर के दायरे में वायरस या बैक्टीरिया को कंटेमिनेशन से दूर करेगा। उस बंदे के, उस पर्सन के जो एरिया ऑफ कंटेमिनेशन है उनसे दूर लेकर जाएगा उस वायरस और बैक्टीरिया को।
तो फिलहाल इसकी कितनी कॉस्ट आई है अभी और आगे क्या प्लानिंग है, किस तरह से इसको मार्केट में लेके जाएंगे?
हाँ जी, अभी ये डेवलपमेंटल फेज़ में है। अभी इसे बनाने में कॉस्टिंग ज़्यादा है क्योंकि अभी हमने इस पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट की है, पर इन फ्यूचर हम जल्द से जल्द 1-2 महीने के बाद ही इस प्रोडक्ट को मार्केट में लेकर आएंगे और सबसे पहले डॉक्टर्स को इसे अवेलेबल कराया जाएगा।
हार्दिक का कहना है कि शील्ड का वाइजर एंटी फोग है, जिसके ऊपर के हिस्से में एक इमरजेंसी बटन लगाया हुआ है जो मोबाइल ऐप के जरिए एक ऑटो मैसेज सेंड कर देगा। इसी तरह से इस शील्ड में एक पाइप के जरिए तापमान को अपनी अनुकूल के हिसाब से बनाया जा सकेगा। 300 ग्राम की शील्ड को ठंडा रखने के लिए करीबन 10 इंच का एक कूलिंग सिस्टम भी बनाया गया है, जिसमें आइस जेल डालकर इस्तेमाल किया जाएगा। साथ ही आयोनाइजर डिवाइस से इस शील्ड को जोड़ा जाएगा, जिसे कोई भी वायरस शील्ड पहनने वाले व्यक्ति से 6 मीटर दूर ही रहेगा। हार्दिक का कहना है कि अभी कूलिंग सिस्टम का साइज थोड़ा और छोटा करना है, जिसके बाद इसे आसानी से इस्तेमाल किया जा सकेगा। साथ ही शील्ड को बुलेट प्रूफ बनाकर देश की सेवा में सर्दी गर्मी में बॉर्डर पर तैनात जवानों के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकेगा, जिसके लिए वो अभी इस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं। बहरहाल हार्दिक ने अपने प्रोजेक्ट को पेटेंट करा लिया है ताकि कोई इसे कॉपी ना करा सके। वहीं स्वास्थ्य सेवाओं में इस्तेमाल कराने के लिए ICMR में पंजीकरण के लिए काम किया जा रहा है। इससे पहले भी Hardik popular social chatting mobile application की तरह एक ऐप बनाकर कमाल कर चुके हैं।
ये को-टर्मिनेटर शील्ड है जो बेसिकली डॉक्टर्स, मेडिकल प्रैक्टिशनर और एक नॉर्मल इंडिविजुअल के लिए बनाई गई है, जो कोविड टाइम के दौरान हमारे देश की सेवा कर रहे थे। उन डॉक्टर्स को जो प्रॉब्लम्स आ रही थी इस PPE kits को पहन के, उसका एक सॉल्यूशन है। डॉक्टर्स को गर्मी की प्रॉब्लम की वजह से स्वेटिंग, स्मोक, फॉग और उसके बाद स्किन एलर्जी जैसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही थी। तो उस बर्निंग प्रॉब्लम का सोल्यूशन है को-टर्मिनेटर शील्ड। ये जो शील्ड है इसके अंदर एक प्रॉपर कंफर्टेबल एक शेल बनाया गया है जो हेड पर प्लेस किया जाएगा।
और उस शेल से एक पाइप कनेक्ट होकर कमर पर एक कूलिंग और एयर प्योरीफाइंग सिस्टम प्लेस किया जाएगा। कूलिंग और एयर प्योरीफाइंग सिस्टम है जो वो पूरा कॉपर का बनाया गया है, जिसके अंदर 60 ppi copper filter place है, जो बाहर से अंदर की हवा जो शेल तक पहुंचेगी उसे प्योरीफाई करेगी। और उसके बाद ये एक कूलर भी है, एक कूलिंग सिस्टम की तरह इसके अंदर एक आइस जेल भी डलेगा, जो कि एयर प्योरीफिकेशन बाहर से जो अंदर हवा आएगी उसको प्योरीफाई करके शेल तक पहुंचाएगा। मतलब कि शेल तक जो हवा जाएगी वो प्योरीफाई भी होकर जाएगी और कूल भी होकर जाएगी। उसके बाद जो हमारा शेल है उसको 3 लेयर माइक्रोन क्लोथ से कवर्ड किया गया है कि जब एक डॉक्टर उसे पहनेगा तो उसके फेस तक कोई भी वायरस या बैक्टीरिया ट्रैवल ना कर सके एयर कंटेमिनेशन से। उसके बाद इसके आगे जो वाइज़र प्लेस किया गया एंटी फॉग है। डॉक्टर्स को काम करते दौरान ये भी प्रॉब्लम आ रही थी कि जब वो बोलते थे अपने पेशेंट्स को तो आगे एक फॉग जम जाती थी, जिस वजह से उसको क्लियर करने के लिए भी वो हाथ का इस्तेमाल नहीं कर सकते थे, क्योंकि हाथ उनके और कामों में इस्तेमाल किया जाता था। तो उसका सोल्यूशन भी इस शील्ड में दे दिया गया है। इस प्रोजेक्ट को करने में मुझे 6 महीने का समय लगा और ये अब पेटेंट एप्लीकेशन इसकी फ़ाइल कर दी गई है। इसका पेटेंट नंबर मेरे पास आ चुका है। और इस प्रोजेक्ट को करने के दौरान बहुत ज़्यादा कठिनाइयाँ आई, जैसे कि लॉकडाउन के दौरान सामान इकट्ठा करने में सबसे बड़ी समस्या आई, पर सब कुछ करके अब हमने इसको बना दिया। अभी हम इसमें और भी सुधार करने की कोशिश करेंगे अभी, और इसको और ज़्यादा कॉम्पैक्ट, हल्का और ईजी टू यूज़ कैसे बनाया जाए हम उस पर काम करेंगे। वो किया हमने, कुछ डॉक्टर से भी राय ली कि उन्हें क्या चाहिए और उसके बाद ये हमने प्रोडक्ट बनाया। और सबसे बड़ा कारण जो इसको बनाने का था वो था डॉक्टर्स। IMA की रिपोर्ट के अनुसार 1500 से अधिक डॉक्टर ने कोविड टाइम के काम करते दौरान अपनी जान गंवा दी। ये शील्ड उनके लिए एक श्रद्धांजलि भी है, जो और डॉक्टर्स को जो प्रॉब्लम्स उनको कोविड टाइम के दौरान काम करने के दौरान आ रही है उसका सोल्यूशन प्रदान करेगी और उनको काम करने में आसानी देगी।
इसकी कितनी कॉस्ट आई है अभी और आगे क्या प्लानिंग है, किस तरह से इसको मार्केट में लेके जाएंगे?
हाँ जी, अभी ये डेवलपमेंटल फेज़ में है। अभी इसे बनाने में कॉस्टिंग ज़्यादा है क्योंकि अभी हमने इस पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट की है, पर इन फ्यूचर हम जल्द से जल्द 1-2 महीने के बाद ही इस प्रोडक्ट को मार्केट में लेकर आएंगे और सबसे पहले डॉक्टर्स को इसे अवेलेबल कराया जाएगा। अभी इस प्रोडक्ट को लेकर मैं अम्बाला शहर के विधायक श्री असीम गोयल जी से भी मिला। उन्होंने मुझे इसको ICMR approve कराने का विचार दिया कि हमें इसे ICMR से अप्रूव कराना चाहिए, क्योंकि अगर हमने इसको डॉक्टर्स या मेडिकल प्रैक्टिशनर्स को प्रोवाइड करना है उनकी सॉल्यूशन, तो हमें इसे ICMR से अप्रूव कराना पड़ेगा। तो सबसे पहले अभी हम इसके ICMR approval के लिए जाएंगे,
ठीक है, उसके बाद फिर आगे का प्रोसेस चलेगा ये।
उसके बाद फिर इसकी प्रोडक्शन होगी और फिर हम इसको कम से कम दामों में डॉक्टर्स को अवेलेबल कराएंगे।
इसके अलावा भी आपकी कुछ और अचीवमेंट्स रही है, तो क्या कहेंगे और आगे क्या प्लानिंग है फिलहाल?
देखिए जी, इंडिया में टेक्नोलॉजिकल सेक्टर बहुत ज़्यादा पीछे चल रहा है, तो उस टेक्नोलॉजिकल सेक्टर को हम कैसे आगे बढ़ाया जा सकता है, मैं उसी फील्ड में काम कर रहा हूँ और करूँगा भी। जो डॉक्टर्स की बर्निंग प्रॉब्लम है किसी भी इंडिविजुअल की, हम हेल्थ को छोड़ते हैं और भी जो डॉक्टर प्रॉब्लम्स हैं उनका सोल्यूशन करेंगे। और इसी शील्ड को ही हम 100 या 200 दिन के बाद डिफेंस सेक्टर में भी लेके जाने की कोशिश करेंगे, जिससे जो हमारे देश के जवान इंडियन बॉर्डर्स पर खड़े हैं, जिनको गर्मी की वजह से दिक्कतें आती है, जिन्हें सर्दी की वजह से दिक्कतें आती है, इसमें कूलिंग और हीटिंग सिस्टम दोनों दिया जाएगा। इसको बुलेट प्रूफ बनाकर हम सेना में भी लेकर जाएंगे।